नमस्कार प्यारे बच्चों, आज के क्लास में आप सभी प्यारे स्टूडेंट का बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज के क्लास में मैं आप सभी को बताने वाला हूं class 11th first term exam August के लिए जो है History यानी इतिहास का Real Question Paper का आंसर की। तो आप सभी प्यारे स्टूडेंट आज के क्लास को लास्ट तक जरूर देखिएगा। प्यारे बच्चों, ये आपका 30 अगस्त का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। तो अगर आपका 30 अगस्त को एग्जाम है class 11th History का, तो आप लोग आज के क्लास को मिस नहीं कीजिएगा, पूरे क्लास को लास्ट तक देखिएगा और हर एक क्वेश्चन को क्लास में याद कर लीजिएगा, ठीक है। और आप सभी को अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और जितने भी प्यारे स्टूडेंट चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा। प्यारे बच्चों, आप सभी का फाइनल बोर्ड परीक्षा का तैयारी जो है इसी चैनल पर कराया जाता है, ठीक है। तो अगर आप सभी बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल एम एस INSTITUTE को सब्सक्राइब करके जरूर रखें, ठीक है। तो देखिए, पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि साक्ष्यों से ज्ञात होता है कि होमिनिड्स का कहाँ उद्भव हुआ, तो आप याद रखिएगा अफ्रीका में। दूसरा देखिए, कौन औजार बना सकते थे, तो आप याद रखिएगा बंदर बना सकते थे। तीसरा नंबर देखिए, होमो लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ क्या है, तो आप याद रखिएगा होमो लैटिन का अर्थ होता है आदमी। नेक्स्ट चलते हैं चार नंबर सवाल, आधुनिक मानव के साक्ष्य अफ्रीका के किस स्थान पर मिले हैं, तो चार का राइट आंसर बी हो जाएगा, उगांडा में मिले हैं। पांच नंबर सवाल देखिए, पारा यानी प्रारंभिक औजार कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो आप याद रखिएगा प्रारंभिक औजार जो यानी प्राप्त हुए हैं बॉक्स ग्रोव से। राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट छह नंबर सवाल देखिए, मेसोपोटामिया की पहली ज्ञात भाषा क्या थी, तो आप याद रखिएगा अक्कादी थी। राइट आंसर सी हो जाएगा। सात नंबर सवाल देखिए, निम्नांकित में से प्राचीनतम सभ्यता कौन सी है, तो आप याद रखिएगा मिस्र जो है प्राचीनतम सभ्यता है। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आठ नंबर सवाल देखिए, यहाँ पर पूछा गया आपको, यहाँ पर पूछा गया है कि मेसोपोटामिया की आरंभिक सभ्यता कौन सी थी, तो आप याद रखिएगा सुमेरियन सभ्यता। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नौ नंबर सवाल देखिए, मेसोपोटामिया की सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई, यहाँ पर नदी पूछा है तो आप याद रखिएगा दजला नदी के किनारे मेसोपोटामिया की सभ्यता विकसित हुई। दस नंबर देखिए, मेसोपोटामिया कहाँ था, तो मेसोपोटामिया जो था इराक में था। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखिए ग्यारह नंबर प्यारे बच्चों, जापान में किसका शासन था, तो आप याद रखिएगा ग्यारह का ए हो जाएगा शोगुन का शासन था, ठीक है। जापान में किसका शासन था, यानी शोगुन का। बारह नंबर देखिए, मेजी यानी पुनर्स्थापना कब हुई थी, मेजी पुनर्स्थापना जो हुई थी तो वह कब, तो आप याद रखिएगा 1914 से 1918 तक। राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं तेरह नंबर, मंचू राजवंश चीन में कब स्थापित हुई? तो आप याद रखिएगा तेरह का राइट आंसर बी हो जाएगा चौदह सौ पचपन ईस्वी में। जितने भी प्यारे स्टूडेंट अगर चैनल से नए जुड़ रहे हैं और चैनल को अभी तक आप सभी सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिए प्यारे स्टूडेंट, और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे, ठीक है। देखिए आप सभी को क्लास देते देते हम लोग, मेरा जो है गला बैठ चुका है, लेकिन आप सभी अगर एक लाइक देंगे तो उससे मुझे और मोटिवेट मिलता है, ठीक है। तो आप लोग मोटिवेट करने के लिए एक लाइक और अपने दोस्तों में शेयर करने की कोशिश जरूर कीजिए, ठीक है। तो चौदह देखिए, जूलियस सीजर कौन थे? तो आप याद रखिएगा सेनापति थे, ठीक है। राइट आंसर ए हो जाएगा। और आप सभी को जो क्वेश्चन देते हैं हम एग्जाम में आने वाले ही क्वेश्चन देते हैं, ठीक है। देखिए पेंथियन क्या था? तो आप याद रखिएगा एक मंदिर था, ठीक है। नेक्स्ट सोलह नंबर सवाल देखिए, रोग का प्रथम सपाट कौन था? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, डेरियस थे। नेक्स्ट सत्रह नंबर सवाल देखिए, मोहम्मद साहब ने बल दिया, तो मोहम्मद साहब ने किस पर बल दिए? तो एकेश्वरवाद पर, ठीक है। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट अठारह नंबर सवाल देखिए, पैगंबर मोहम्मद साहब का जन्म कब हुआ था? सॉरी कहाँ हुआ था? तो मक्का में हुआ था। और कब हुआ था? 570 ईस्वी में, ठीक है। और वो भी क्वेश्चन आपको पूछा गया है। देखिए उन्नीस नंबर, इस्लाम के संस्थापक पैगंबर मोहम्मद साहब का जन्म यानी कब हुआ था? तो आप सभी को इससे पहले बताए, यहाँ पर ऑप्शन देखिए आठ सौ बारह, छः सौ बाईस, छः सौ बारह, छः सौ बाईस, पाँच सौ सत्तर। तो आप सभी को इससे पहले बताए, और आप सभी अगर ध्यान से क्लास कर रहे हैं तो उन्नीस का आप सभी कमेंट करेंगे, यानी कमेंट बॉक्स में, ठीक है। उन्नीस का राइट आंसर, ठीक है। तो चलिए देखिए बीस नंबर देखिए, यहाँ पर पूछा गया है मुस्लिम पंचांग का प्रथम वर्ष माना जाता है। तो मुस्लिम यानी पंचांग का जो प्रथम वर्ष माना जाता है, तो आप याद रखिएगा बीस का राइट आंसर सी हो जाएगा, छह सौ बाईस यानी ईस्वी, ठीक है। नेक्स्ट इक्कीस देखिए, मदीना कहाँ है? तो मदीना अरब प्रायद्वीप में है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं बाईस नंबर, जेरूसलम स्थित है, तो जेरूसलम कहाँ पर स्थित है? इजराइल में स्थित है। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट तेईस नंबर देखिए, यायावर का अर्थ है, यायावर का अर्थ क्या होता है? तो घुमक्कर होता है। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं चौबीस नंबर, ओगोदेई किसका पुत्र था? तो आप याद रखिएगा ओगोदेई जो है चंगेज खां का पुत्र था। राइट आंसर चौबीस का हो जाएगा ऑप्शन चंगेज खां ने अरब खां का, ठीक है। राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं पच्चीस नंबर, मंगोलिया कहाँ पर स्थित था? तो देखिए मंगोलिया जो स्थित है तो वो एशिया में स्थित है। राइट आंसर यहाँ पर पच्चीस का बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं छब्बीस नंबर, देखिए निम्नलिखित में से खाना बदोश जाति कौन सी थी? तो आपको याद रखना है खाना बदोश जाति शक थी, ठीक है। राइट आंसर बी हो जाएगा। सत्ताईस देखिए, चंगेज खां की मृत्यु कब हुई? तो आप याद रखिएगा सत्ताईस का ए हो जाएगा, चंगेज खां की मृत्यु जो है यानी 1230 ईस्वी में हुई। नेक्स्ट 28 देखिए, सामंतों का घर क्या कहलाता है? तो आप याद रखिएगा सामंतों का घर जो कहलाता है वो यानी फीका कहलाता है। नेक्स्ट 29 नंबर सवाल देखिए, सर्फ किसे कहा जाता है? सर्फ जो कहा जाता है तो वो किसे, तो आप याद रखिएगा पोप को। नेक्स्ट चलते हैं 30 नंबर सवाल और ये आज का लास्ट क्वेश्चन, पादुना विश्वविद्यालय किस देश में था? तो आप याद रखिएगा 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जर्मनी में था। ठीक है, तो चलिए प्यारे बच्चों यहाँ पर हम लोग का क्लास 11th History का 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपको पूछे जाते हैं उसका आंसर की मैं आप सभी को बता दिया। ठीक है प्यारे बच्चों, आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। सब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए आप सभी Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए प्यारे बच्चों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपना स्टडी जारी रखें। Take care, thanks for watching.